हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपसे इस वीडियो में अपने न्यू प्लांट। मैं कल नर्सरी गई थी और कुछ नए प्लांट लेके आई हूँ जो मेरे पास नहीं थे। तो इस तरह के प्लांट आप इस समय अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। तो बरसात का जो सीज़न होता है तो इस समय जो भी चाहो आप जो समर सीज़न में ग्रो करते हैं परमानेंट प्लांट अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। जो प्लांट मेरे पास नहीं थे वो मैं लाई हूँ। तो आइए देखते हैं कौन कौन से प्लांट हैं, इनके नेम क्या हैं, प्राइस क्या है, तो कैसी मिट्टी में इनको लगाना है, सभी बातें मैं, मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहला प्लांट है, देखिए ये एग्लोनिमा की एक टाइप है, इसको चाइनीज़ एवरग्रीन या इस तरह का इसका कुछ नाम होता है। तो ये मेरे पास ऑलरेडी है प्लांट, मगर वो अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पा रहा था, तो मैं एक नया प्लांट लेके आई हूँ। ये काफ़ी बुशी प्लांट है, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे प्लांट हैं। तो ये प्लांट मुझे मिला है डेढ़ सौ रुपये का। तो इसमें कम से कम भी आठ दस छोटे छोटे बड़े प्लांट हैं। तो एग्लोनिमा अगर आपके पास नहीं है किसी भी टाइप का तो इसको आप अपने Garden में इस समय ऐड कर सकते हैं। और देखिए बहुत सारे इसमें छोटे छोटे न्यू प्लांट भी निकल रहे हैं, कुछ बड़े भी हैं। तो ये तो बिल्कुल चिकनी मिट्टी में लगा हुआ है और अभी मैं इसको लगाऊंगी जो वेल ड्रेन सॉइल होती है। देखिए चिकनी मिट्टी में भी बहुत ही अच्छे से चल रहा है। तो इसको आप जब आप नर्सरी से लाएं तो इसको थोड़ी सी वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएं जिसमें Garden सॉइल, रेत, खाद और थोड़ी सी कोकोपीट भी डाल सकते हैं। तो फिर ये प्लांट और बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं। और देखिए इसमें फूल भी आ रहे हैं। तो एग्लोनिमा की जो भी आपके पास टाइप नहीं हो, जहाँ आपके पास ऑलरेडी है ही नहीं प्लांट एग्लोनिमा का, तो इस समय ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं। तो इस समय आप इनको नर्सरी से ले सकते हैं। अच्छा ग्रोथ वाला डेवलप प्लांट आपको इस समय नर्सरी से मिल सकता है। तो चाहो तो एग्लोनिमा आप अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। देखिए मैं अभी एक लाई हूँ, अगले मंथ में एक और लाऊंगी। देखिए ये साइप्रस का प्लांट लाई हूँ। साइप्रस में भी आपको बहुत सारे डिफरेंट टाइप मिल जाती हैं, कुछ लंबी लंबी हाइट के होते हैं, कुछ का कलर अलग होता है। तो मेरे पास ऑलरेडी ही एक है ग्रीन कलर का, ये भी ग्रीन कलर है और उसका कुछ अलग ग्रीन कलर है, इसका कुछ अलग ग्रीन कलर है। तो ये भी प्लांट मुझे देखिए इस तरीके से ये पॉली बैग में लगा हुआ और लाल मिट्टी में लगा हुआ ये प्लांट मुझे 150 का ही मिला है। तो ये भी मैं एक लाई हूँ डिफरेंट कलर का, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, लो मेंटेनेंस होते हैं, पूरा साल बने रहते हैं और गर्मी में या सर्दी में इनकी जो ग्रोथ है वो चलती रहती है। और इनको भी आपने वेल ड्रेन मिट्टी में ही ग्रो करना होता है जिसमें पानी नहीं रुके। Garden सॉइल, रेत और खाद मिला के आप इनको लगाइए। साल में दो बार फर्टिलाइज़र दीजिए, जनवरी, फरवरी या मार्च में, और फिर सितंबर अक्टूबर में। तो फिर ये पूरा साल हमारे Garden में इस तरीके से खूबसूरती ऐड करते रहते हैं। तो अगर आपके पास इस तरह का प्लांट नहीं है तो इस समय ले सकते हैं साइप्रस या जुनिपर का प्लांट। देखिए ये तीसरा प्लांट मैं लेके आई हूँ, ये है मोर पंखी का। मोर पंखी का प्लांट मैं दो बार ऑलरेडी ही लेके आ चुकी हूँ, मगर मेरे पास वो किसी वजह से सर्वाइव नहीं कर सका। तो देखिए मैं इस बार फिर से लेके आई हूँ और ये भी मुझे 150 का या वन ट्वेंटी का मिला है। ये भी देखिए इस तरीके से जो चेंज का नर्सरी पॉट रहता है उसमें लगा हुआ और लाल मिट्टी में ही लगा हुआ है ये भी। तो इस तरह के भी प्लांट आप ऐड कर सकते हैं। ये पूरी धूप में भी चल जाता है, फुल धूप में, और दो तीन घंटे की धूप में भी आप इसको रख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत से ये परमानेंट प्लांट होते हैं। तो इस, इसको भी आप लगा सकते हैं। इस बार मैं इसको जो है लगाऊँगी आठ दस इंच के गमले में या बारह इंच के गमले में, और इसको रखूँगी तीन चार घंटे की धूप में। पहले मैं इसको जो है कम धूप में रखती थी, शायद इस वजह से ये प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाए। तो इनको भी वेल ड्रेन ही मिट्टी चाहिए होती है और जिसमें पानी नहीं रुके, तो आप साल में दो बार इनको फर्टिलाइज़र दीजिए तो ये अच्छे से चलते रहते हैं। देखिए एक पाम का प्लांट लेके आई हूँ, अरेका पाम। पिछले मंथ में लाई थी अरेका पाम, उसकी जो टाइप है थोड़ी सी अलग थी। अरेका पाम में भी आपको बहुत सारी अलग अलग टाइप मिल जाती हैं। तो ये देखिए इसकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होती है, जो छोटी हाइट वाला अरेका पाम होता है, साथ में बहुत सारे छोटे छोटे प्लांट इसकी जड़ों से निकलते हैं। ये वो वाला है, तो देखिए ये भी गमले में लगा हुआ है और इस तरीके से ये लाल मिट्टी में लगा हुआ है, छः इंच के गमले में लगा हुआ है और ये मुझे सौ रुपये का मिला है। तो अरेका पाम भी आप इस समय अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। इसमें भी तीन चार टाइप आपको मिल जाती हैं। तो जो आपको अच्छा लगे, जहाँ आपको बजट में जो फिट हो वो ले सकते हैं। पिछले मंथ में जो लेके आई थी वो अलग था और ये वाला अलग है, इसकी हाइट थोड़ी कम है और इसके बहुत सारे प्लांट इसके जड़ों से निकल रहे हैं छोटे छोटे। पिछले वाला भी जो लेके आई थी उसमें भी बहुत सारे बेबी Plants जड़ों से निकलते हैं, मगर उसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा थी। तो देखिए इस तरीके से छोटे से गमले में, छः इंच के गमले में इसमें कम से कम भी आठ दस छोटे बड़े प्लांट हैं। तो इनको भी वेल ड्रेन मिट्टी में ही लगाना होता है और सेमी शेड एरिया में जो सुबह की एक आधे घंटे की धूप में ये अच्छे से चलते हैं। देखिए एक प्लांट मैं लेके आई हूँ नीम का। तो बरसात के सीज़न में आप इस तरह के भी प्लांट लगा सकते हैं। मैं इसको गेट की बाहर वाली साइड लगाऊंगी। तो पहले भी मैंने जो है लगाया था, ऐसी जगह लगाया था जहाँ थोड़ी सी छाया रहती थी, वो नहीं सर्वाइव कर सका। तो इसको मैं इस बार जो है पूरे फुल धूप में ग्रो करूँगी तो ये अच्छे से चलेगा। तो ये भी परमानेंट प्लांट होते हैं और अगर हम इनको ज़मीन में लगाते हैं तो ये काफ़ी बड़े से पेड़ के रूप में ग्रो हो जाते हैं। तो ये मुझे पचास रुपये का मिला था और ये इस तरीके से पॉली बैग में ये लगा हुआ है। तो अगर चाहो तो इस तरह के प्लांट आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास ज़मीन है तो नहीं है तो आप इनको गमले में भी ग्रो कर सकते हैं, तो थोड़े से बारह चौदह इंच के गमले में। और अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो इसका जो बहुत सारा यूज़ है हम अपने गार्डनिंग में भी कर सकते हैं। जो ये नीम का पेड़ होता है तो इस तरह के भी प्लांट आप अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की मेरी Shopping. और देखिए मैंने ये सभी के सभी जो कुछ चार प्लांट जो है इंडोर हैं, सभी के सभी सेमी शेड एरिया में ग्रो होने वाले या सुबह की एक आधे घंटे की धूप में ग्रो होने वाले।
तो नीम का जो पेड़ है ये आउटडोर है। तो इस तरह के और भी बहुत सारे प्लांट होते हैं जिनको आप इस समय अपने Garden में ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको like कीजिएगा, मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।